दरोगा लाल जी यादो ने मरकर भी ऐसा नाम कमाया जो बड़े बड़े नेता ने कमा पाते लाल जी यादो का सौझ जब साहिव गंज पहुंचा तो गुस्ताएं लोगों ने सरगजाम करने के साथ लाल जी यादो को न्याय दिलाने के नारे लगाए पलामू के नावा बजार के ठानेदार लाल जी यादो की मौत के बाद पूरे राज्य में एक तरह की सरगर्मी है वो सरगर्मी जब पलामू के रास्ते से होकर जब साहिब गंज उनका सौब पहुँचा तो ये साफ रूप से देखा गया लोग गुस्षे में सडकों पर उतराएं दुकाने बंद कराई सरकारी नौकरी और मुआउजा का आस्वासन देकर लोगों को समझाया गया लेकिन मामले में भीड काबू होने का नाम ही नहीं ले रही थी इसके साथ ही दारोगा लाल जी यादो का सौब जब सुब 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 साहिब गंज पहुँचा उसके बाद आसपास के लोगों ने साचर्टा चौक को बास बल्ले लगा कर जाम कर दिया था इस वज़ा से इस मार्क पर वानों का परिचालन पूरी तरह से ठप पर गया लाल जी यादो ने वो नाम कमाया जो बड़े बड़े नेता भी नाम नहीं कमा पाते बड़े बड़े नेता समाजिक सेवा का दम जरूर भरते हैं लेकिन लाल जी यादो की मौत के बाद जब साहिब गंज उनका सौब पहुँचा तो पलामू के बाद दूसरी भी साहवगन में उमड़ी तमाम नेताओं ने उन्हें सरधानजली देने उनके घर पर पहुँचे और जिस तरह का माहौल दिखा उससे यही लगता है कि लाल जी यादो ने समाज के लिए लोगों के लिए क्या कुछ किया पुलीस की जो छवी होती है वो छवी से इतर लाल जी यादो तमाम लोगों की मदद किया करते थे और यही कारण रहा कि तमाम लोगों ने वहाँ पर पहुँचकर संधानजली अर्पित की पलामू से लेकर साहिब गंज के इलाके तक लाल जी यादो जहां जहां पोस्टिंग में रहे वहां उन्होंने समाज के लोगों के साथ बैठ कर एक तरह से पुलिसिया रूतबा से अलग हट कर उन्होंने समाज के परती अपनी समर्थता दिखाई और यही कारण रहा कि लाल जी यादो चहेते बन गये थे जहां उनकी पोस्टिंग होती थी वो चहेते के रूप में देखे जाते थे सामाजिक सेवा में दिखाई देते थे पुलिस की अक्सरहा छवी होती है कि पैसे उगाही करना लेकिन लाल जी यादो इससे इतर कहीं न कहीं उनकी ये छवी काम आई और यही छवी के कारण उनकी मौत के बार भी लोगों का जो उनके प्रतिसाहनुगूती दिखाई दिया वो सासन प्रसासन से ठेकराने के लिए का भी था और ऐसे में जब लाल जी यादो का सौ जब साहिब गंज पहुँचा तो तमाम लोगों ने केवल सरधांजली दी बलकि घाट पर पहुँचकर अंतिम दर्सन के लिए भी उनके साथ रहे अंतिम वक्त में अंतिम संसकार के लिए जिस तरह की बातें वहां पर उगाही करने का और लोगों से पैसे लेने का वो बड़ा सवाल अब भी बरकरार है और ऐसे में जो तमाम सामाजिक संगठन है वो उभर कर सामने आ रहे हैं प्रदेश यादो महासभा के कारेकार अध्यक्ष बजरंगी यादो भी इस सभा में पहुँचे और इस सभा में प ब्रष्टाचार के बिना कोई भी काम नहीं हो सकता है ब्रष्टाचार नेताओं में ही नहीं बलकि अधिकालियों में रग रग में समा गया है इसी का बिरोद सायर लाल जी यादो को महागा पड़ा और यही कारण रहा कि उनकी आत्म हत्या को जो रूप दिया गया वो कहीं के लिए सायवगान से ब्यूरो रिपोर्ट उस्ताद आपत में पड़ी है जान उस्ताद उसके हाथ में तलवार है तलवार का मुकबला पाइप से रहा है आरे आप तो हीडरो हो हीरो मैं नहीं गलाइको पाइप अरे बॉस का कॉल हैलो आज का हेडलाइन क्या है téles का है हैं एक एक पूद की किमत जब दूरती है आप जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मूँ मोड़ता है जमाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमिक निसां देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां